Presented by PlayerzPot, India का नया मैदान। Download the app now.
Australia ने टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार इक्कीस के फाइनल में जगह बना ली है। दुबई में खेले गए दूसरे सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने Pakistan को पांच विकेट से हरा दिया। ये दूसरा मौका है जब ऑस्ट्रेलियाई टीम टी ट्वेंटी विश्व कप के फाइनल में पहुंची है। ऑस्ट्रेलिया की धमाकेदार जीत के हीरो Matthew Wade और Marcus Stoinis रहे। वेड और Stoinis के बीच छठे विकेट के लिए चालीस गेंदों में इक्यासी रन की साझेदारी हुई और इसी साझेदारी ने Pakistan के जबड़े से जीत छीन ली। ऑस्ट्रेलियाई विकेटकीपर Matthew Wade ने उन्नीसवें ओवर में Shaheen Shah Afridi की लगातार तीन गेंदों पर तीन छक्के लगाकर अपनी टीम को फाइनल में पहुंचा दिया। मैच के बाद ऑस्ट्रेलियाई कप्तान Aaron Finch ने अपने इन दोनों बल्लेबाजों की जमकर तारीफ की। फिंच ने कहा, सोचा नहीं था कि मैच हमारी झोली में आएगा, बढ़िया मुकाबला रहा। जिस तरह Matthew Wade ने आखिर तक धैर्य बनाए रखा वो शानदार था। Matthew Wade की Marcus Stoinis के साथ साझेदारी काफी अहम थी। बैटिंग करते वक्त मैं उलझन में था और आजकल टी ट्वेंटी क्रिकेट में ओपनर बल्लेबाजों को अच्छी गेंदों का सामना करना पड़ता है। हम लोग आज फील्डिंग में काफी ढीले थे, कुछ कैच छोड़े, हालांकि वो मुश्किल भी थे, लेकिन आज जो हम लोगों ने किया उससे यही पता चलता है कि लक्ष्य हासिल करने के लिए सभी पंद्रह खिलाड़ियों को योगदान देना होगा। बता दें कि यू ए ई में खेले जा रहे टी ट्वेंटी विश्व कप के मुकाबलों में ज्यादातर बार टॉस ने मैच के नतीजे तय किए हैं। अमूमन सभी कप्तानों ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का ही फैसला किया है। दरअसल यू ए ई में चेस करना आसान रहा है क्योंकि दूसरी पारी में ड्यू देखने को मिलती है, जिसकी वजह से गेंदबाजों को गेंद ग्रिप करने में परेशानी का सामना करना पड़ता है। ऐसे में फिंच भी टॉस जीतना चाहते थे। टॉस और ड्यू पर फिंच ने कहा, हम लोगों ने आखिर में अच्छी क्रिकेट खेली और चेस करने वाली टीम कामयाब भी रही है। मुकाबले में ड्यू फैक्टर नहीं था, हाँ रोशनी ने जरूर प्रभाव डाला और विकेट तेज था। मुझे लग रहा था कि मैं टॉस हार जाऊंगा और पहले बल्लेबाजी करनी होगी, बोर्ड पर रन लगाने होंगे और फिर डिफेंड करना होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हम लोगों ने अंत में एक बढ़िया स्कोर चेस किया। बताते चले कि फिंच ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी चुनी। Pakistan ने बल्लेबाजी करते हुए बीस ओवर्स में चार विकेट खोकर बोर्ड पर एक सौ छिहत्तर रन लगा दिए। मोहम्मद रिजवान ने बावन गेंदों में सड़सठ रन की पारी खेली। इस दौरान उन्होंने तीन चौके और चार छक्के लगाए, जबकि फखर जमान ने बत्तीस गेंदों में पचपन रन ठोके। फखर ने भी अपनी पारी में तीन चौके और चार छक्के लगाए। जवाब में पांच विकेट खोकर ऑस्ट्रेलिया ने मैच अपने नाम कर दिया। टीम को आखिरी बारह गेंदों में बीस रन बनाने थे और Matthew Wade ने तीन छक्के लगाकर काम तमाम कर दिया। अब चौदह नवंबर को टी ट्वेंटी विश्व कप के फाइनल में ऑस्ट्रेलिया का सामना न्यूजीलैंड से होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है अविनाश ने, कैमरे के पीछे वीडियो शूट कर रहे हैं दीपक, मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए The Lallantop. और अगर अभी तक आपने हमारे नए चैनल लल्लन टॉप स्पोर्ट्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही ट्विटर और फेसबुक पर भी हमें फॉलो करें ताकि आप तमाम अपडेट्स के साथ जुड़े रहें। शुक्रिया।